Hello Dosto, kaise ho aap sab? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मैं आज आपको टू प्लस स्टडी का एक पूरा फुल complete interior का टूर देने वाला हूँ। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो दोस्तों ये हम एंटर करते हैं फ्लैट के अंदर लॉबी की तरफ से। तो जो आप ये सबसे पहले देख रहे हैं, यहाँ पर एक ये name plate, handmade name plate लगी हुई है। मैं इसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो ये जो हमारा डोर है, ये मेन एग्जिस्टिंग डोर है, मेन सिक्योरिटी डोर पहले से ही था। और ये भी अपने सारे जो यहाँ पर डोर हैं बिल्डर प्रोवाइडेड हैं। तो ये जो सबसे ऊपर आपको ये दिख रहा है, ये हमने False ceiling की हुई है, बीम बॉटम से पैक किया हुआ है। और इसमें हमने एक जाली लगाई है, उसके पीछे लाइट लगाई हुई है और इधर एक लाइट का पॉइंट दिया हुआ है। तो जैसे ही हम एंटर करते हैं, हमारे लेफ्ट हैंड पर एक ये स्टडी रूम आ जाता है, जिसमें हमने यहाँ पर ऊपर False ceiling की हुई है। ये आप देख सकते हैं False ceiling है, उसमें हमने कोव लाइट लगाई हुई है। और यहाँ पर ये सामने वाली वॉल पर हमने वॉलपेपर जहाँ पर लगा हुआ था पहले, वहाँ पर एक ये पेंट कर दिया है अलग कलर में, हाईलाइटर वॉल जैसे। और ये हमारी एक Study Table है, ये हमारी कंबाइन है Wardrobe के साथ। तो आप ये देख सकते हैं, ये चेयर रखी हुई है हमारी। और यहाँ पर ये एक ओपन सेल्फ और कुछ स्टोरेज। ये हम सबसे ऊपर में ये लॉफ्ट बनाई हुई है और ये उसके नीचे Sliding Wardrobe है। तो यहाँ पर हमने एक लाइट का प्रोविज़न दिया है Study Table के ऊपर। और उसके बाद ये हमने ऊपर में ये क्लोज स्टोरेज दिया है और यहाँ पर एक ओपन सेल्फ है। यहाँ पर हमने एक स्विच बोर्ड वगैरह लगाए हुए हैं अपने लैपटॉप वगैरह चार्जिंग के लिए। उसके बाद हम ये बाहर ड्राइंग रूम की तरफ चलते हैं। तो हमने ड्राइंग रूम की तरफ चलते हैं। हमने ड्राइंग रूम में एक ये प्लेन सिंपल False ceiling बनाई है, जिसके अंदर में हमारी ये स्ट्रिप लाइट लगी हुई है। और इसमें हमने ये दो पेंडेंट लाइट या हैंगिंग लाइट बोल सकते हैं लगाई है और बीच में एक डिज़ाइनर फ़ैन लगा हुआ है। ये मैं आपको लाइट जला कर दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं आप। उसके बाद ये देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक L shape sofa with centre table डाला हुआ है। पीछे आपके कर्टेन्स हो गए।
उसके बाद ये हमारा ये dinning Area है, जिसमें हमने एक मंदिर और ये एक Highlighted Wall बनाई हुई है। ये आप नीचे जो देख रहे हैं Pvc की पैनलिंग हुई है इस पर, और ये ऊपर ये हमारी पट्टियाँ हैं और दो लाइट लगी हुई हैं हैंगिंग wall light. ऊपर ये False ceiling देख सकते हैं, उसके साथ ये डिज़ाइनर फ़ैन। मैं आपको ये मंदिर दिखा देता हूँ। तो ये जो हमारा मंदिर है, हमने इसमें नीचे दो शटर, एक ड्रॉर और ऊपर ये स्पेस दिया है पूजा वगैरह करने के लिए। और यहाँ पर ये सेल्फ दी हुई है, ऊपर फोकस लाइट लगाई है और ये हमने एक जाली लगाई हुई है Pvc की, उसके पीछे हमने ये लाइट लगाई हुई है। तो ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारा ये एक पार्टीशन है और ये हमारी एंट्रेंस होती है किचन की। तो आप ये देख सकते हैं नीचे हमने स्टोरेज दी हुई है और ऊपर ये हमारी किचन है। इस सब में पूरे में लाइट लगाई हुई है, पूरी फुल हाइटेड किचन बनाई हुई है। हमने यहाँ पर स्पेस दिया वन के लिए और ये हमारा फ्रिज के लिए स्पेस दिया हुआ है। जहाँ यहाँ पर ये जो आप ये Pvc की जाली देख रहे हैं, यहाँ पर पहले पहले मतलब आप पीछे देख सकते हैं उसमें यहाँ गिलास लगा हुआ था। और ये वाली साइड है, इसमें भी हमने ये पार्टीशन डिज़ाइन करा है, यहाँ पर भी पहले गिलास लगा हुआ था एक। और जैसे ही हम ये एंटर करते हैं, जो हमारा पैसेज एरिया आता है, हमने इसमें एक डिज़ाइनर लाइट लगाई हुई है। ये टॉयलेट और बेडरूम के बीच में जो लाइट, ये जो एरिया आता है, ये आप देख सकते हैं लाइट जो है इसका अलग इफेक्ट आ रहा है। तो अभी हमारा एंटर करते ही जो स्मॉल बेडरूम है, हमने यहाँ पर एक बेड बनाया है, साइड में एक Side Table जिसमें हमारी ये दो ड्रॉर बनी हुई हैं और ऊपर एक फुल हाइटेड मिरर। वॉल पर हमने प्रोविज़न दिया है wall light के लिए और यहाँ पर कर्टेन लगे हुए हैं आपके। और ये हमारी जो एग्जिस्टिंग Wardrobe थी उसी की हमने Laminate change की हुई है। नीचे एक ड्रॉर और ऊपर ये हमने दो कलर यूज़ करके Laminate लगाया हुआ है। और अगर हम ये बात करें False ceiling की, तो आप ये False ceiling का डिज़ाइन देख, देख सकते हैं। ये आपने वीडियो मेरी पहले भी देखी हुई है कि False ceiling में हमने ये चारों तरफ एक प्रोफाइल लाइट लगाई हुई है और चार, चार हमने यहाँ पर ये लाइट भी लगाई हुई है पंद्रह वाट की रोशनी के लिए। और उधर आप ये पीछे देख सकते हैं, वहाँ पर हमने ये कोप बनाया हुआ है। तो सेम ही हमारा बेडरूम के सामने हमारे एक कॉमन टॉयलेट आ जाता है। इस टॉयलेट की हमने पूरी Tiles change की हुई हैं और यहाँ पर एक ये वैनिटी काउंटर टेबल टॉप बनाया हुआ है, मिरर लगा है ऊपर और हमने ये यहाँ पर एक सामने पा-, ऐसा पार्टीशन टफन ग्लास लगाया हुआ है।
तो ये हम करते एंटर करते हैं मास्टर बेडरूम में। ये हमारी ये False ceiling देख सकते हैं। यहाँ पर ये सामने हमने एक Sliding Wardrobe बनाई है, जिसमें हमने दो कलर की laminate लगाई है, नीचे दो पल्ले और ऊपर चार लॉफ्ट के पल्ले बने हुए हैं। यहाँ पर एक हमने बेसिक सा टीवी कैबिनेट बना दिया है। और अगर हम इधर चलें, एग्जिस्टिंग बेड रखा हुआ है और उसके बराबर में हमने एक साइड Dressing Table बनाया हुआ है, जिसमें नीचे दो ड्रॉर और ऊपर एक पल्ला बनाया हुआ है। वॉल पर हमने लाइट का प्रोविज़न दिया हुआ है, वॉल लाइट का, और ऊपर ये हमारी False ceiling देख सकते हैं। एंटर करते हैं मास्टर टॉयलेट में। सबसे पहले हमने वैनिटी काउंटर और ऊपर हमने एक टफन ग्लास लगाया हुआ है, ऐसा पार्टीशन सेम उस वाले टॉयलेट के हिसाब से। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो जाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।